हाई अव्यवान वी वेल्कम यू अन्ट अमेजिंग सेशन पूरी बजेट वह दोस्तों पोस्ट बचेट तो देखेंगे पर प्री बचेट बहुत कामखी चीज है क्योंकि पोस्ट बजेट में तो हो जाने के बाद हम एजीली कहेंगे कि यह सेक्टर के लिए वहां पर कोई प्रोविशन नहीं है यह सेक्टर के लिए यहां पर अच्छे न्यूज है तो वह इजी है कि कहना डेफिनेटली इजी है और यह अभी जो हम करने जा रहे हैं वह भी इजी है बट हाड क्या है हाड है उसे फॉलो करना है तो चले दोस्तों सुरू करते हैं विकली मार्कट ए सब्सक्राइब देखेंगे कि दिफ्टी कि बजेट वीक है एडिव पर ले जा रहा हूं यूज फॉक्स बट ट्रेडिंग यूज करता हूं ट्रेडिंग यूज पर यह जो आर्ट है जो लिखना है एक्स्ट है वह आसाम है इसलिए मैंने यहां पर ओर्डेडी चार्ट पी बेज़ेट में क्या हो सकता है कि मंडे बजेट है का और समबाल के कीज़ेगा ट्रेडिंग ऐसा में नहीं कहूंगा त्प्रेडिंग करना चाहिए वहाँ पर बजेट हो यां माल समबालके करना याने फॉडॉड डॉप्र व्लडुश ऑज कि दॉडॉड नेक्ता लिए यह बता चलता है कि निफ्टी वीक्ली चार्ट पे यह जो ट्रैक था उसका अप्रेंड का उससे बाहर निकल चुकी है बाहर निकलना इस नॉट गूट साइंग अभी कैंडर का अनलिशीज करें तो हाई अप डेट कैंडर कैंडर इस फ्र फो नाइन वन पोंगा और यह जो आप यह जो था फो नाइन वन पोंगा यह वीक्ली चार्ट की बात कर रहा हूं ने इंट्रादें में जो बाहर अर्ली भी आ सकता है और सैल भी आ सकता है anything can happen, but as per the weekly chart, if Nifty crosses 14491.10, then Uptrend बापिस continue हो जाएगा और यह जो fall है वो भी Uptrend का part माना जाएगा, okay, so next week के लिए सबसे important level यह है, 14491.10, Nifty का closing है 13634.63, जो definitely low के pass है, so it is 13596.75, right, so आने वाले week में अगर Nifty 13596.75 के नीचे जाती है, तो उम्मीद है कि नीचे fall continue हैगा, पर as a practical trader, अगर मैं अपनी बात करूं, तो 14491.10 for long, I agree, 13596.75 के नीचे fall उसमें भी agree, but advisable क्या है, वो मैं बताता हूँ, long के लिए red candle का high advisable है, क्योंकि already fall के बाद आप enter होते हो, तो smoothness मिलती है, तुरण stop loss भी hit नहीं होता है, but एक बड़े red candle के बाद, अगर आप sort करते हो, तो वहाँ पर फस्ने की chances होते हैं, क्योंकि जो close होता है, वो लोग के पास है, तो next week में अगर sort के लिए, definitely as a analysis, as a analyst, 135, 96.75 के नीचे अच्छा नहीं है, पर अगर as a trader में बात करूँ, analyst और trader में बहुत बड़ा difference होता है, okay, analysis means बोलना, कहना, share करना, trading याने, अगर मैं अपनी बात करूँ, तो trade करना है, तो advisable क्या है, वो मैं बता देता है, next week में, ये week से एक close उपर आ जाना, याने, I will look for reaction, right, candle गा color matter नहीं करता है, close जो है, वो ये close से उपर होना चाहिए, फिर जो भी ये low, या reaction का लोजू आएगा, उसके नीचे ज्यादा advisable है, पर अगर levels की बात करों, तो हमने आपके साथ स्यार कर दिया, 13596.75 week, 14491.10, strong, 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 but short की बात करें, long की बात करें, तो ये advisable है, and this is only for paper trading, 14491.10, uptrend continue हो सकता है, stop loss फिर ये candle का low, या फिर जो candle ये high break करें, उसका अगर low इससे नीचे रहेगा, तो फिर ये ही candle का low stop loss, but short side की अगर मैं practical way में बात करूं, तो मैं तभी करूंगा, जब यहां पर एक reaction आ जाए, याने budget week के बात के week में, ठीक है, so this is about the nifty analysis, और आपके जो भी तोस्ते हैं, उन लोग के साथ जरूर सेर कीजिएगा, 5000 subscriber के बहुत ही करीब है, ठीक है, जो already है, वो भी हमारे साथ जूड़े रहे, आपके, we are happy, right, so this is about the nifty, bank nifty का analysis हम करेंगे, Monday का भी हम prediction, Monday का prediction तर नहीं, पर Monday हम क्या करेंगे, वो हम से करेंगे, यही prediction वोट शूट नहीं होता है, ट्रेडर को, तो यहां पर चलते हैं, nifty के बाब जो ध्यान में रखने वाला स्टाउक है, one and only, Reliance, Reliance जो है, struggle कर रहा है, Reliance एक ऐसा स्टाउक है, जिसने, last year, सबसे week भी पहले वो हुआ था, फिर, जब market उपर जाने की तैयारी कर रहा था, उसमें भी सबसे पहले signal उसने दिया था, और इस बार fall भी सबसे पहले, उसी ने दिया, विख भी वही हो गया है, यह trend line cross अगर हो जाती है, इस इस जा मार्केट, अनिफिंग कैन हैपन, कहीं लोगों वो लगता है की, Reliance आप रोजे 184, 11.95, सो, impossible to cross to 120 for Reliance, बट यहां पे impossible ही होता है, बट, सबसे ने विक के लिए, फो मी, I will watch Reliance अबोर 2120, वो गर वो cross नहीं होता है, तो मैं अभी 1923.35 के नीचे ही है, तो मैं दो विक ही consider कर रहा हूं, पर, I will wait to cross 2120, राइ, to enter in this counter, सो यह ध्यान में रखेगा, यह cross होता है, तो breakout उसमें आ सकता है, सब्सक्राइब के लिए, stop loss definitely, the low of reaction, 1830, राइ, विक के पहले का एनारशिस, वाद बजेट वीक, वन मोर स्टॉक्स, आर्थी, जो भी न्यूकमर है, F&O ग्रूप में नया बन रहा है, तो उसको संबाल के, प्रेट करेंगे, राइगिंग नहीं करेंगे, चलिए देखते हैं, यहां से reaction है, तो यह reaction से, आप ऐसे draw कर सकते हो, नेक्स्ट विक के लिए, आर्थी action कर लो, 113253, reaction कर लो, 1120.15, so watch these stocks, below 1120.15, okay, it can go down, definitely the high will be, the stop loss reaction high, and it is 1193.15, 10.75, आगे का फंट आपको बता है, कि यह लो जैसे, ब्रेक होता है, उसके बाद, revise stop loss, with the high of previous, weekly candle, और if you want to find the target, then nearest bottom, will be your target, 1092.05, जितनी भी bottom, that will be your target, and to reach the target, you will need to revise the stop loss, with the high of previous candle, so next week के लिए, आर्थी, कॉर्गेट पामोल्यू, मंदी में भी तैडी का, एहसास कराने वाला यह stock, चलिए देखते हैं, यह तो पूराना टेग है, पर उसको यूज कर लेते हैं, इसको निकालते हैं, कॉर्गेट डेफिनेटली, इसके लाइट टेम हैं के बहुत करीब है, शायद 1676 के आसपास है, चलिए, यहाँ पर डेफिनेटली, उसने ब्रोक किया था, ब्रोक दे ट्रेंड लाइन, अगेन वो उपर एंटर हो चुका है, पर यह reaction माना जाएगा, तो यह लोक के लिए नीचे 1495, जिनके पास है, वो भी यह स्ट्रॉक्टर्स रख सकते हैं, अगर उनको पस्ता नहीं होगा, कि छोड़ने के बाद, स्ट्रॉडर्स होने के बाद, वो बढ़ गया, तो डेफिनेटली यह लेवल फॉलॉप कर सकते हैं, यह लोग को यह रिग्रेट रहता है, कि मैं छोड़ दू, डर लगता है, कि मैं पस्ता हूंगा, कि स्ट्रॉडर्स को छोड़ दूँगा, दोस्तों, अगर स्ट्रॉडर्स रहे गए, डेमेट अकाउंट में, तो सालों बीच जाते हैं, उमर बीच जाती हैं, और कभी तो हम भी बीच जाते हैं, ठीक है, यह ध्यान में रखेगा, तो इस इस दूप लॉस फोर जो इन के पास है, या फिर इसके नीचे और गिव सकता है, नाव आउए इम गोईंग तो डिसकॉस लास टॉक, बट इस इस नौट दे लास वीडियो, वाँ, आउए वाँ, वाँ, आउए शर्चिंग नवाई सी, SBA लाइफ, हमने जीतने भी स्टॉक विसकॉस किये, उसमें से, ज्यादा भी किये हैं अभी चात पे, वो मैं कैसे बता सकता हूं, उसमें कोई ताजूब की बाद नहीं है, इस नौट अमैजीक, यू कुट अर्सो से, जितने भी स्टॉक डिसकॉस किये, उसमें से, या जो भी हो, सभी वापेश नहीं देखेंगे, आपका वक्त नहीं डूंगा ज्यादा, पर ये स्टॉक में आपको एक चीज़ दिखेंगे, रियक्शन लेया, पर उसमें भी रेट केंडर, याना रियक्शन भी वो सही धंग से नहीं दे पाया, यहां से एक प्रेंट लाइं, जिस पे एक्शन का लो, अच्छा, 838 के निचे, SBI लाइफ, जिसकी लाइफ खतम हो सकती है, बिड़ो 838, अच्छा बेस, और स्टॉक्ष विल भी दिखेंगे, रियक्शन केंडर, अच्छा, एक्शन लाइफ एक्शन केंडर, यहां से ट्रेट कीजिएगा, स्टॉक्ष रखेंगा, किसी की भी बात में मत आना, वन मोर थिंग जो मैं कहना चाहूँगा, कही लोगों का ऐसा कहना है, कि लोग ट्वीट करते हैं, और सहर बढ़ता ऐसा नहीं है दोस्तों, अल्रेडी चाट पे वो चीज आती है, अब देख सकते हो, यू कैन फिल इप रखेंगे, so see you in the next video, till that good bye take care for all the stop loss.